हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है DK अमेजिंग Knowledge पर। आज का टॉपिक है काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में मजेदार और रोचक तथ्य व दिलचस्प बातें और कुछ अनोखी जानकारियां। अगर यह जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं। एक, काजीरंगा नेशनल पार्क भारत के असम राज्य के गोलाघाट और नगांव जिले में विस्तारित है। यह राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए विश्वभर प्रसिद्ध है। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल काजीरंगा को 1905 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। दो, काजीरंगा नेशनल पार्क के इतिहास के बारे में बात करें तो सबसे पहले यह प्रश्न उठता है कि इसका नाम काजीरंगा क्यों पड़ा। वैसे तो इसके नाम को लेकर कई किंवदंतियां प्रचलित हैं, लेकिन अगर स्पष्ट रूप से समझें तो इसका नाम यहाँ पाए जाने वाले लाल हिरन से संबद्ध दिखाई पड़ता है, क्योंकि काजीरंगा शब्द का करबी भाषा में अर्थ निकालें तो काजी का अर्थ होता है बकरी तथा रंगा अर्थात लाल रंग। तीन, काजीरंगा नेशनल पार्क असम के लगभग 430 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। यह राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। 1 जून 1905 को इसे प्रस्तावित टाइगर रिजर्व फॉरेस्ट घोषित किया गया था तथा 1908 में इस जगह को टाइगर रिजर्व फॉरेस्ट घोषित कर दिया गया। बाद में 1916 में इसका नाम बदलकर काजीरंगा गेम रिजर्व कर दिया गया तथा वर्ष 1950 में इसे वन्य जीव अभयारण्य घोषित कर दिया गया। आगे चलकर वर्ष 1968 में असम राष्ट्रीय उद्यान अधिनियम पारित हुआ, जिसके बाद इसे राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया। चार ग्यारह फरवरी 1974 में भारत सरकार द्वारा काजीरंगा नेशनल पार्क को आधिकारिक मान्यता प्रदान की गई। वर्ष उन्नीस में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया। पाँच, काजीरंगा नेशनल पार्क एक सींग वाले गैंडे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। इस पार्क में एक सींग वाले गैंडे की विलुप्त प्राय प्रजाति का विश्व की दो तिहाई आबादी निवास करती है। इस पार्क में उपस्थित एक सींग वाले गैंडों की संख्या लगभग 2450 है। यह गैंडे देखने में काफी मोटे तथा इनका वजन लगभग तीन टन तक होता है। यह गैंडे 55 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकते हैं। इनकी देखने की क्षमता काफ़ी काम होती है, लेकिन इनकी सुनने की शक्ति बहुत तीव्र होती है। इनकी आयु लगभग 40 से 50 वर्ष की होती है। छह काजीरंगा नेशनल पार्क में स्तनधारियों की लगभग 35 प्रजातियाँ निवास करती हैं, जिनमें सर्वाधिक संख्या में एक सींग वाला गैंडा, जंगली भैंस तथा दलदली हिरन निवास करते हैं। इसके अलावा यहाँ पाए जाने वाले जानवरों में हाथी, बंगाल टाइगर, गौर, सांभर, जंगली सुअर, लोमड़ी, गोल्डन सियार, गोल्डन लंगूर, भालू, भारतीय मोटजैक, ग्रे नेवला, छोटा नेवला, जंगली बिल्ली आदि शामिल हैं। यहाँ पाए जाने वाली कुल प्रजातियों में से पंद्रह प्रजाति संकटग्रस्त सूची में शामिल हैं। सात काजीरंगा नेशनल पार्क में पक्षियों की अनेक प्रजातियाँ निवास करती हैं। अनेक प्रकार के प्रवासी पक्षी, जल पक्षी, शिकारी पक्षी तथा गेम बर्ड्स आदि शामिल हैं। यहाँ पाए जाने वाले पक्षियों में सफ़ेद वाले हंस, फेसजिन बत्तख, वे पोचड बत्तख, काली गर्दन वाले सारस, एशियाई ओपन will stock आदि शामिल हैं। जल पक्षियों में यहाँ विलित के किंगफिशर, सफ़ेद वगुल, Dalmatian pelican, spot bill pelican, Nordmann के ग्रीन शंकौर, काले वेल वाले टन आदि शामिल हैं। आठ गिद्धों का घर माना जाता था, लेकिन अब गिद्धों की आबादी विलुप्त होने की कगार पर होने के कारण यहाँ गिद्धों की संख्या काफ़ी कम हो गई है तथा गिद्धों की कुछ ही प्रजातियाँ यहाँ रह गई हैं। नौ ब्रह्मपुत्र नदी की बाढ़ से घिरे इस राष्ट्रीय उद्यान में विभिन्न प्रकार की वनस्पति तथा पेड़ पौधों की प्रजातियाँ पाई जाती हैं, जो यहाँ के परिवेश की खूबसूरती में चार चाँद लगा देती हैं, जिससे यहाँ आने वाले पर्यटकों के अलग ही आनंद का अनुभव होता है। यहाँ पाई जाने वाली प्रमुख वनस्पतियों में भाला घास, हाथी घास, कुंभी, भारतीय करौंदा, कपास का पेड़, सामान्य ईख, हाथी सेब, कंचनजुरी, पनवारी, अलग अलग प्रकार के जलीय फूल तथा झाड़ियाँ आदि पाई जाती हैं। दस प्रकृति की इस अनमोल धरोहर में घूमने के लिए पर्यटकों की सुविधा हेतु यहाँ दो तरह की सवारी की सुविधा उपलब्ध है, जिसमें हाथी सवारी तथा जीप सवारी शामिल हैं और इन दोनों ही सवारी का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं। इन दोनों सवारी की मदद से आप।
काजीरंगा नेशनल पार्क की खूबसूरती का आनंद लेते हुए यहाँ के प्राकृतिक दृश्यों तथा जीव जंतुओं को देखने का अनुभव प्राप्त कर सकते हैं। ग्यारह, काजीरंगा नेशनल पार्क में वन विभाग द्वारा दिन में दो बार सुबह साढ़े पाँच से साढ़े सात तथा शाम को तीन बजे से चार बजे बजे तक हाथी सवारी की सुविधा उपलब्ध है। अगर आप हाथी की सवारी द्वारा काजीरंगा नेशनल पार्क का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो यह अनुभव आपके लिए बहुत ही आनंददायक होगा। हाथी सवारी में यहाँ पर चार पर्यटक तथा एक हाथी चालक सहित पाँच लोगों को बैठने की अनुमति है। बारह, यहाँ हाथी सवारी के लिए लिए जाने वाले शुल्क में प्रवेश शुल्क तथा सवारी शुल्क दोनों ही शामिल हैं। काजीरंगा में हाथी सवारी आपको यहाँ पाए जाने वाले विश्व प्रसिद्ध गैंडों सहित अन्य जंगली जानवरों जैसे हाथी, जंगली भैंस, बंगाल टाइगर आदि जीवों के आकर्षक नजारों का अनुभव कराएगी। तेरह, काजीरंगा नेशनल पार्क में आप हाथी सवारी के अलावा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की तरह ही जीप सवारी का भी आनंद ले सकते हैं। जीप सवारी भी दिन में दो बार सुबह सात बजे से साढ़े नौ तथा दोपहर में डेढ़ बजे से साढ़े तीन बजे तक उपलब्ध है। आप यहाँ से जीप सवारी या आधुनिक एसयूवी सवारी से यात्रा कर इस पार्क के नज़ारों का लुत्फ उठा सकते हैं। यहाँ आने वाले पर्यटकों को जंगल सवारी का अनुभव अवश्य लेना चाहिए। चौदह, यहाँ पाए जाने वाले जीव जंतु और यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य का नज़ारा पर्यटकों के मन में एक अलग ही छाप छोड़ देता है, जिसे भूलना उनके लिए बहुत ही मुश्किल है। इन दृश्यों को देखने के लिए बार बार आपका ध्यान काजीरंगा नेशनल पार्क की तरफ़ अवश्य जाएगा, क्योंकि ऐसे मनमोहक दृश्य आपको कहीं और देखने नहीं मिलेंगे। पंद्रह, काजीरंगा नेशनल पार्क में घूमने जाने के लिए सही समय की बात करें तो बरसात के मौसम को छोड़कर कभी भी आप यहाँ जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ मानसून से पहले से लेकर मानसून के बाद तक भारी वर्षा होती है, जिस कारण ब्रह्मपुत्र नदी इन दिनों अपने उफान पर होती है, जिससे यहाँ बाढ़ की स्थिति बनी रहती है। सोलह, इसलिए आप अगर यहाँ घूमने जाने का विचार कर रहे हैं तो आपके लिए अक्टूबर नवंबर से लेकर मार्च अप्रैल का समय सबसे अच्छा है। इस समय यहाँ का मौसम काफी सुहावना रहता है और इस समय जाने पर आपको किसी भी प्रकार की।
समस्या का भी सामना नहीं करना पड़ेगा, जिससे आप यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का भरपूर आनंद भी ले सकते हैं। सत्रह, यहाँ हर वर्ष देश दुनिया से अनेकों पर्यटक घूमने के लिए आते हैं। यह कुछ यूँ कहें, यहाँ के प्राकृतिक सौंदर्य का आकर्षण उन्हें यहाँ खींच ले आता है। काजीरंगा नेशनल पार्क पहुँचने के लिए आपके लिए तीन माध्यम उपलब्ध हैं। आप इन तीनों में से किसी भी माध्यम से यात्रा करके यहाँ पहुँच सकते हैं, जिनमें हवाई जहाज़, रेल मार्ग तथा सड़क मार्ग शामिल हैं। अठारह हवाई जहाज़ द्वारा यात्रा कर काजीरंगा नेशनल पार्क पहुँचने के लिए यहाँ के दो सबसे नजदीकी एयरपोर्ट जोरहाट तथा गुवाहाटी हैं। जोरहाट एयरपोर्ट, जिसकी दूरी काजीरंगा से लगभग छियानवे किलोमीटर है, यहाँ पहुँचने के लिए सबसे नजदीकी एयरपोर्ट है तथा दूसरा सबसे नजदीकी एयरपोर्ट गुवाहाटी है, जो काजीरंगा नेशनल पार्क से लगभग 225 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये दोनों ही एयरपोर्ट काजीरंगा से सड़क मार्ग द्वारा जुड़े हैं। यहाँ आपको भारत से लेकर अन्य देशों की भी नियमित उड़ानों की सुविधा उपलब्ध है। 19 काजीरंगा नेशनल पार्क का सबसे नजदीकी रेलवे स्टेशन फरकेटिंग फुरकेटिंग है, जो काजीरंगा से लगभग 75 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ से दिल्ली, कोलकाता, गुवाहाटी के साथ साथ भारत के अन्य प्रमुख शहरों के लिए भी ट्रेन की सुविधा उपलब्ध है। इसके अलावा यहाँ दो अन्य नजदीकी रेलवे स्टेशन जोरहाट 90 किलोमीटर तथा गुवाहाटी 230 किलोमीटर स्थित हैं। इनकी मदद से भी आप काजीरंगा नेशनल पार्क आसानी से पहुँच सकते हैं। 20 सड़क मार्ग द्वारा काजीरंगा नेशनल पार्क पहुँचने के लिए आपको एन एच माइनस सैंतीस सेकंड यात्रा करनी होगी। इस मार्ग पर आपको बहुत से निजी, सार्वजनिक तथा सरकारी वाहनों की सुविधा उपलब्ध है। आप चाहे तो आप इस मार्ग द्वारा अपने निजी वाहन से यात्रा करके भी काजीरंगा पहुँच सकते हैं। इस मार्ग में यात्रा के दौरान आप वहाँ की वादियों का आनंद भी ले सकते हैं। ऐसी और जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।